दोस्तों नमस्कार, समृद्धि टेक्निकल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों जब भी कभी हम इंटरव्यू में जाते हैं तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं जो बेसिकली हमेशा पूछा जाता है। तो हो सकता है जब भी आप इस इंटरव्यू में जाएंगे इस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे और हो सकता है कि ये जो दस क्वेश्चन है इनमें से एक या दो क्वेश्चन आपको कभी भी फेस करना पड़ सकता है। तो ये जो क्वेश्चन है दोस्तों इसको अच्छे से समझ लीजिए, जान लीजिए। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए ताकि सारे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्क्रू तथा बोल्ट में क्या अंतर है? तो दोस्तों इसके देखिए, इस बोल्ट को देखिए, इसकी पूरी लंबाई पर थ्रेड बना हुआ है। इसका यूज हम वहाँ करते हैं जिस पार्ट्स के अंदरूनी भाग में भी थ्रेड बने होते हैं। मशीन पार्ट में सर्वाधिक इसका प्रयोग किया जाता है, जैसे एंड शील्ड वगैरह लगाने के लिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं मोटर के एंड कवर लगा हुआ है। इसी प्रकार से ऐसे दो पार्ट्स जहाँ पर होल अधिक साइज के हो या कोई फ्लेंज वगैरह जोड़ना हो, वहाँ पर इस प्रकार के बोल्ट का यूज करते हैं। इसकी पूरी लंबाई पर थ्रेड नहीं होती। ये दो डिफरेंस है, एक में थ्रेड होती है, एक में नहीं होती है। चलिए अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो, किस टाइप के गियर बॉक्स का प्रयोग कन्वेयर बेल्ट में करते हैं? तो दोस्तों कन्वेयर बेल्ट आपने देखे होंगे, कोयले को एक जगह से दूसरे जगह, सीमेंट को या तरह तरह की चीज़ों को शिफ्ट करने के लिए करते हैं। वहाँ पर क्या रहता है, मोटर की आरपीएम अधिक होती है और उसको कम आरपीएम में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो इस प्रकार से जो रोलर रहता है उसको गति कम करने के लिए हम worm and worm wheel type के गियर बॉक्स का यूज करते हैं, जिससे गति कम हो जाती है और बेल्ट जो है वो धीरे धीरे चलती है। क्योंकि मोटर के आरपीएम अधिक होगी तो फिर उसे हम बेल्ट को रोक नहीं पाएंगे, वो फट जाएगी। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर देखिए ड्राइव को 90 डिग्री में भी कर रहे हैं, तो यहाँ पर 90 डिग्री में डायरेक्शन चेंज करने के लिए भी इसका यूज करते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। देखिए स्पर गियर तथा हेलिकल गियर में क्या अंतर है? तो दोस्तों जहाँ पर किसी भी गियर के ऊपर अक्ष के समानांतर मतलब एक्सिस में दांते कटे होते हैं वो स्पर गियर होता है। इसका यूज आमतौर पर साधारण गियर बॉक्स में करते हैं। जो स्पेशल गियर बॉक्स होते हैं उसमें हेलिकल गियर यूज करते हैं। राइट साइड के आप चित्र में देख पा रहे हैं, इसमें कोण जो है वो विशेष एंगल पर बना होता है। इससे फ़ायदा ये है कि किसी भी दांत पर एक साथ लोड नहीं पड़ती है और इसमें साइलेंट साउंड होता है, मतलब इसकी जो साउंड होते हैं वो भी कम होते हैं। ट्रक, बस आदि और अच्छे अच्छे जो इंजन होते हैं उसके अंदर इस प्रकार के गियर बॉक्स होते हैं। और जैसे लेथ मशीन वगैरह या नॉर्मल मशीन के जो गियर बॉक्स होते हैं उसमें ज़्यादातर आपको स्पर गियर वाले गियर बॉक्स देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर चार है, बड़े साइज की बेयरिंग को फिट करने से पूर्व उसे किस प्रकार से गर्म करते हैं तथा क्यों किया जाता है? तो दोस्तों बड़े बेयरिंग होंगे तो गर्म तो करना पड़ेगा, क्योंकि बड़े बड़े शाफ्ट में चढ़ाना है। छोटे बेयरिंग होते तो उसको किसी भी मैलेट वगैरह से चढ़ा सकते हैं, लेकिन जहाँ पर बड़े बेयरिंग होती है उसे गर्म करना पड़ता है, हीट करके थोड़ा सा एक्सपेंशन करना पड़ता है, फैलाना पड़ता है, उसके बाद इसे ग्लव्स से पकड़कर डाला जाता है। तो पहले हमको गर्म करने के लिए दो मेथड यूज करना चाहिए। एक तो होता है इंडक्शन मेथड। दोस्तों ये इंडक्शन मशीन होती है और इसके जो आप ये कॉलम देख रहे हैं उसके अंदर यदि बेयरिंग रख देंगे और मशीन चालू कर देंगे तो वो अपने आप गर्म होगी, एक मिनट के अंदर इंडक्शन मेथड से गर्म होता है। दूसरा मेथड जो है वो ऑयल के अंदर बेयरिंग को डाल दीजिए वायर बांधकर, जब गर्म हो जाए हीट रेजिस्टेंस जो ग्लव्स होता है उससे पकड़कर आप आसानी से आप उसे चढ़ा सकते हैं शाफ्ट के ऊपर। ध्यान रखिएगा ऑयल में जब गर्म करेंगे तो आपको इस प्रकार से गेज डालना पड़ता है थर्मोमीटर टाइप के, इस प्रकार से बांध कर ऑयल के अंदर बेयरिंग को डालना चाहिए ताकि सेफ्टी का विशेष ध्यान रखा जाए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों, बेयरिंग को शाफ्ट से निकालने के लिए कौन सा यंत्र या इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं? तो देखिए शाफ्ट में इस प्रकार से बेयरिंग चढ़ा चढ़ाया जाता है और मोटर हो या कोई भी मशीन होते हैं, तो बड़े बड़े शाफ्ट जहाँ होते हैं ना वहाँ पर आप मैलेट से या हैमर से मारेंगे बेयरिंग के ऊपर तो ऐसा नतीजा होगा, टूटेगा। इसीलिए क्या करना पड़ता है दोस्तों, उसको पूलर से निकाला जाता है। पूलर आपको बताऊंगा, पूलिंग करने के लिए मतलब खींचने के लिए। तो तरह तरह के पूलर आते हैं, छोटे साइज़ के भी आते हैं, कुछ हाइड्रोलिक्स आते हैं, अलग अलग बड़े बड़े साइज़ के भी आते हैं, कुछ तो इतने बड़े बड़े होते हैं जैसे जनरेटर होते हैं पावर प्लांट में, जनरेटर में से बेयरिंग निकालने के लिए। तो इस प्रकार से आप राइट साइड में देखिए कितने बड़े हैं, तो बड़े बड़े भी आते हैं, हाइड्रोलिक्स वाले आते हैं, टनों में ये आ, उसको खींचने के आ, काम आता है। ठीक है ना दोस्तों। तो कभी कभी क्या होता है जब भारी बेयरिंग होते हैं तो इसका यूज करना पड़ता ही है। नेक्स्ट देखिए, बेयरिंग का प्रयोग क्यों किया जाता है? एक आम क्वेश्चन है मगर इसको आपको जानकारी तो होना चाहिए दोस्तों। बेयरिंग का उपयोग जो है वो घर्षण को लगातार बनाए रखने के लिए और बीच में कोई रेजिस्टेंस पैदा ना हो इसलिए किया जाता है। जिसका कांटेक्ट ज़्यादा छोटा होगा वो अच्छे स्मूथ चलेगी। दूसरी बात यह है कि बेयरिंग जो है वो सहारा देने का काम भी करता है, मतलब सपोर्ट भी करता है। तो बॉल कांटेक्ट होगा तो उसके जो पॉइंट होंगे वो बहुत ही कम एरिया होगा तो स्मूथ चलेगी। इसी प्रकार से बेयरिंग जो है हम जगह के हिसाब से एज पर रिक्वायरमेंट हम अलग अलग बेयरिंग का प्रयोग करते हैं। बेयरिंग के ऊपर बहुत सारे वीडियो हमने डाला है चैनल के ऊपर, आप प्लेलिस्ट में जाकर आप जरूर देखिएगा, पावर ट्रांसमिशन वाले चैप्टर में दिया हुआ है। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> यदि किसी बेयरिंग के ऊपर सिक्स टू ज़ीरो फाइव लिखा हुआ, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सिक्स टू ज़ीरो फाइव लिखा है। <clears throat> तो कितने एम एम के डाया वाले शाफ्ट में इस बेरिंग को चढ़ा सकते हैं, मतलब उसकी आईडी क्या है। तो बेरिंग की आईडी निकालने के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है दोस्तों, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। बेरिंग के जो नंबर है सिक्स टू ज़ीरो फाइव, उसके लास्ट के दो डिजिट को लेना है और उसके साथ आपको करना है मल्टीप्लाई इंटू फाइव करना है। तो फाइव के जब मल्टीप्लाई कर देंगे तो देखिए यहाँ क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव। तो ये जो है बेरिंग के आईडी हो जाएगा। समझ में आ गया, मतलब कि आईडी मतलब शाफ्ट के साइज, पच्चीस एम एम के शाफ्ट में इस बेरिंग को आप चढ़ा सकते हैं। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं कोई भी साइज हो जाएगा, सिक्स टू ज़ीरो फाइव हो गया, सिक्स टू ज़ीरो सिक्स हो गया, किसी भी बेरिंग हो उस बेरिंग के आप लास्ट दो डिजिट के साथ आप पाँच का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा तो आपका बेरिंग को पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसको नापने की कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट कितना होता है। तो दोस्तों माइक्रोमीटर एक प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट होता है और हर कंपनी में यूज होता है। आप कभी भी इंटरव्यू में बैठेंगे तो आपके सामने निश्चित तौर पे ये होगा माइक्रोमीटर, वर्नियर कैलिपर होगा, तरह तरह के इंस्ट्रूमेंट होता है। तो वर्नियर माइक्रोमीटर जो है उसका लीस्ट काउंट होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन, और जबकि यहाँ माइक्रोमीटर है तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक जीरो लगाना है, ठीक है, पॉइंट ज़ीरो वन। ध्यान रखिएगा, वर्नियर शब्द जुड़ेगा तो एक जीरो बढ़ जाएगी, वर्नियर शब्द नहीं जुड़ेगा तो एक जीरो ही रहेगा, पॉइंट ज़ीरो वन एम एम इसका लीस्ट काउंट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो नौ नंबर नाइन, वर्नियर कैलिपर का लिस्ट काउंट देखिए यहाँ पर। तो कैलिपर देखिए एक स्लाइडिंग वाले टूल से, और इसके द्वारा जो है zero point zero two M M और पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन इंच की शुद्धता में किसी जॉब को नाप सकते हैं, चेक कर सकते हैं। अर्थात इसका लिस्ट काउंट जो है वो zero point zero two M M है, ध्यान रखिएगा। है तो बहुत इंपॉर्टेंट कॉमन, लेकिन हर जगह इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, तो ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दस, एक गियर के दांत काटते समय मॉड्यूल की आवश्यकता होती है। मॉड्यूल की परिभाषा क्या है दोस्तों? मॉड्यूल की परिभाषा ये है कि जो गियर होते हैं उसकी पिच डायमीटर बटे दांतों की संख्या ये होती है मॉड्यूल। जब हम गियर में दांत काटते हैं तो इसकी आवश्यकता पड़ती है, किसमें? गियर होविंग मशीन में इसकी आवश्यकता पड़ती है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये, ये रूट और मतलब बाहरी डाया और इनर डाया के बीच में से जो लाइन होते हैं ना, इसको बोलते हैं पिच डायमीटर। तो हमने यहाँ एक एग्जाम्पल लिया कि मॉड्यूल निकालने के लिए हमें पिच डायमीटर बटे दांतों की संख्या उसमें डालनी पड़ती है। हमने एग्जाम्पल के तौर पे उसमें पिच डायमीटर 200 डाला, teeth number of teeth 33 डाला। तो इस प्रकार से जब हम इसको डिवाइड कर देंगे तो 6.06 जो है इसका मॉड्यूल होगा। यदि मॉड्यूल होगा तो हमारे जो टेक्नीशियन भाई होगा, जो टीथ काटने वाला ऑपरेटर होगा, वो आसानी से इस पर टीथ काट सकता है। तो दोस्तों ये था 10 question. Thank you, thank you for watching. दोस्तों वीडियो यदि अच्छे लगे हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और आप एक अपना बहुमूल्य कमेंट्स मुझे ज़रूर दीजिएगा।